प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी राम भूमि पूजन के लिए अयोध्या पहुंचे। यहां उन्होंने भूमि पूजन किया और ये पूजन पारंपरिक तरीके से पूर्ण किया गया। साथ ही रामलला के दर्शन के पहले हनुमानगढ़ी मंदिर में प्रधानमंत्री मोदी ने पूजा कर आस्था जताई। आपको बता दें, हनुमानगढ़ी मंदिर के प्रमुख पुजारी गद्दीनशीन प्रेमदास महाराज इस दौरान PM Modi को पगड़ी के साथ पारंपरिक तरीके से चांदी का मुकुट और स्टॉल पहनाते नजर आए। वहीं इस दौरान PM Modi ने कोरोना को देखते हुए मास्क और सोशल डिस्टेंसिंग का पूरा पालन किया। हनुमानगढ़ी में हनुमान जी का विशाल मंदिर है और ऐसा माना जाता है कि अयोध्या में सबसे पहले इस मंदिर में जाकर हनुमान जी का आशीर्वाद लेने के साथ दर्शन करना चाहिए, उसके बाद ही दूसरे मंदिर जाना चाहिए। इसलिए PM Modi ने सबसे पहले इस हनुमान मंदिर में जाकर शीश नवाया। जानकारी के मुताबिक मान्यता है कि सबसे पहले हनुमानगढ़ी मंदिर के दर्शन करने के पीछे राम द्वारे तुम रखवारे होत ना आज्ञा बिनु पैसारे वाली मान्यता दिखती है। इसका मतलब है कि हनुमान जी का आशीर्वाद लिए बिना राम जी का आशीर्वाद नहीं मिलता। यहाँ दर्शन के बाद PM Modi राम भूमि स्थल पहुंचे और उन्होंने रामलला के सामने साष्टांग प्रणाम भी किया, जिसकी तस्वीरें सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रही है। इसी के अलावा PM Modi ने वहां पर पारिजात का पौधा भी लगाया। साथ ही उन्होंने सभी धार्मिक अनुष्ठान पूरे किए और राम मंदिर में आधारशिला रखी। जानकारी के मुताबिक पूजा के दौरान नौ शिलाओं का अनुष्ठान किया गया। इसके अलावा भगवान राम की कुल देवी काली माता की भी पूजा की गई। पूजा करने वाले संत की माने तो देश और दुनिया के अलग अलग हिस्सों से शिलाएं लाई गई हैं, जिन पर श्री राम का नाम लिखा है। आपको बता दें, श्री राम जन्मभूमि तीर्थ ट्रस्ट ने राम मंदिर की सीमा तय कर रखी है और चौ और 2024 के पहले अयोध्या में भव्य राम मंदिर बनकर तैयार हो जाएगा।
आप देख रहे हैं Ghamasan डॉट कॉम। और भी न्यूज़ अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।